हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel S J I Ankit medical पर। तो आज का वीडियो हमारा Tonsillitis के बारे में है। आज हम Tonsillitis क्या होता है, इसके लक्षण क्या हैं व इसके कारण को समझेंगे और साथ ही साथ Tonsillitis होने पर कौन-कौन सी medicine का इस्तेमाल किया जाता है इस बारे में भी देखेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर Tonsillitis होता क्या है। तो गले के टॉन्सिल्स के इन्फ्लामेशंस को Tonsillitis कहते हैं। दोस्तों, हमारे गले के पीछे दो अंडाकार टिश्यू होते हैं जिसे टॉन्सिल कहा जाता है। इसमें सूजन हो जाने को ही Tonsillitis कहा जाता है। जैसा कि आप इमेज में देखकर पहचान सकते हैं कि यह वाला नॉर्मल टॉन्सिल है और दूसरा इन्फ्लामेशन टॉन्सिल है। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं कि टॉन्सिल में सूजन होने के कारणों के बारे में। तो इसके मुख्य तीन कारण हो सकते हैं, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन या फिर अदर causes. यह मेनली बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण देखने को मिलता है हमें। तो अब जान लेते हैं कि Tonsillitis हो जाने पर हमें कौन-कौन से साइन और symptom देखने को मिल सकते हैं। तो पहला होता है हेडेक, यानी सर में दर्द होगा, हाई टेम्परेचर यानी बुखार आना, मसल्स पेन यानी मांसपेशियों में दर्द हो सकता है, sore throat यानी कि गले में खराश या गले में अल्सर हो सकते हैं, बैड ब्रीथ, और नेक्स्ट आता है येलो पैटीना ऑन टंग यानी जीभ में ही येलो पैटीना हो जाता है। पेन इन द ईयर और नेक, कान में और गले में दर्द महसूस हो सकता है और लिम्फ नोड में इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन हो सकता है। अब जानते हैं Tonsillitis के treatment के बारे में। तो सबसे पहले स्टीम इनहेलेशन यानी भाप लगाना, साल्ट मिक्स हॉट वाटर के साथ सुबह दोपहर शाम गार्गल करना, करना चाहिए। ठंडी चीज़ों तथा तली तथा भुनी चीज़ों से परहेज करना चाहिए। एजिथ्रल नाम की टैबलेट जिसका कॉम्पोजिशन एजिथ्रोमाइसिन 500 होता है, उसे रोज़ाना दिन में एक गोली लेनी चाहिए। यह एक एंटीबायोटिक टैबलेट होती है। या फिर हमारी दूसरी एंटीबायोटिक आती है मॉक्सीकाइंड सीवी नाम से, जिसमें amoxicillin and potassium clavulanate composition पाया जाता है। इसे रोज़ाना एक गोली तीन दिनों तक लेना चाहिए। अब तीसरी टैबलेट आती है रीनोसॉल्विन नाम से, जिसमें मोंटेलुकास्ट एंड लीवोसिट्रिजिन कंपोजिशन पाया जाता है। इसकी यूजेस की बात करें तो इसे रोज़ाना दिन में एक बार एक गोली लेनी चाहिए। या फिर लीवोसेट, जिसमें लीवोसिट्रिजिन पाया जाता है, इसे दिन में एक गोली सुबह शाम लेनी चाहिए। अब आती है जीरोडॉल एसपी, जिसमें एसिक्लोफिनेक प्लस पैरासीटामोल और सेरेसियोपेप्टिडेज कंपोजिशन पाया जाता है। इसे एक गोली सुबह शाम दो टाइम लेनी चाहिए। नेक्स्ट टैबलेट है डायनापार, जिसमें डाइक्लोफिनेक और पैरासीटामोल कंपोजिशन पाया जाता है। इसके यूजेस की बात करें तो इसे सुबह शाम बीडी दिया जाता है, यानी दिन में दो बार एक गोली ली जाती है।